हेलो फ्रेंड्स, मैं विकास चौधरी स्वागत करता हूं आपका अपने यूट्यूब चैनल में। तो आज हम कोई प्रोजेक्ट नहीं बना रहे दोस्तों, आज मैं एक बहुत ही छोटे और बहुत ही सस्ते air compressor का आपको रिव्यू एंड अनबॉक्सिंग करके दिखाऊंगा कि कैसे आप इसको यूज़ कर सकते हैं। कार में आपको कितना टाइम लगेगा, बाइक में कितना टाइम लगेगा, साइकिल में, फुटबॉल में, जहां भी आप यूज़ करना चाहें। तो मैं सारी डिटेल इस वीडियो में आपके साथ शेयर करूंगा। तो शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि आप वीडियो को पूरा जरूर देखें, वीडियो को लाइक जरूर करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें और जिसने भी हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब जरूर कर ले, साथ ही साथ बेल आइकन भी प्रेस कर ले लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। चलिए शुरू करते हैं। तो हमें कुछ इस तरह का एक बॉक्स मिलता है जिसपे लिखा है डी सी बारह वोल्ट और साथ में यहाँ पे लिखा है टू सिक्सटी पी एस I की प्रेशर के साथ ये वर्क करता है बारह वोल्ट के ऊपर। और air compressor है, किसी कंपनी का नाम यहाँ पे आइडेंटिफाई नहीं है, मेड इन चाइना product है। तो इसके ऊपर और भी बहुत सी खासियत इसने लिखी हुई है कि जैसे बारह वोल्ट में चलता है, ऑपरेट होता है और कुछ इसके सिगरेट लाइटर का प्लग भी आपको साथ में मिलता है। बाइक, बाइक रबर फ्लोटर या बॉल्स, किसी भी बाइक या कार में भी आप इसका यूज़ कर सकते हैं। और प्रेशर गेज भी आपको इसके साथ मिलता है, साथ में कुछ आपको अटैचमेंट्स भी मिल जाते हैं। और इसके ऊपर कुछ आइकन्स यहाँ पे दिखे हैं जो कि है कार का टायर दिखा रखा है, साइकिल का, और आपको जो भी नॉर्मल फुटबॉल, वॉलीबॉल जो भी रहते हैं उन सभी में आप इसका एयर फिल कर सकते हैं। तो अभी मैं इसको निकाल के दिखा देता हूँ। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे बारह वोल्ट डीसी कनेक्टर मिल जाता है वायर वाला, जो कि कार में यूज होने वाला होता है। और साथ में कुछ इसके साथ अटैचमेंट मिल जाते हैं जो कि वॉलीबॉल, फुटबॉल, बास्केटबॉल वगैरह के अंदर अटैचमेंट में काम में आते हैं। और सबसे अच्छी बात इसके अंदर है दोस्तों, मैं अब आगे आपको बताऊंगा। तो एक ऑन ऑफ स्विच आपको मिल जाता है, बहुत ही लाइट वेट है ये, बिल्कुल ही मुश्किल से सौ या डेढ़ सौ ग्राम इसमें वजन होगा, बहुत ही लाइट वेट है। तो आपको एक, एक ऑन ऑफ स्विच मिल जाता है ऊपर और एक पी एस I metre मिल जाता है, P S I gauge meter मिल जाता है। और ये आप बारह वोल्ट का कनेक्टर इसमें दे दिया हुआ है जो कि स्पेशली कार के लिए डिज़ाइन होता है। तो मेरे को ये समझ में नहीं आया कि आपको अगर बाइक में कनेक्ट करना है तो कैसे करोगे, या फिर आप घर में फुटबॉल या किसी और चीज़ के साथ इसको हवा भरते हैं फुटबॉल में या वॉलीबॉल में, तो कैसे आप भरेंगे, तो वो समझ में मेरे को नहीं आया। कंपनी ने उसके लिए कोई अटैचमेंट नहीं दिया साथ में। तो कुछ इसके पीछे बॉक्सेस हैं जिसमें आप वायर कनेक्ट कर सकते हैं। और सबसे अच्छा और इसका पार्ट मेरे को जो लगा वो मैं आपको बता देता हूँ। ये वाली केबल जो पाइप वाली, जो जहाँ पे हम कार में या फिर बाइक के अंदर इसको फिल करेंगे हवा, तो ये वाला सबसे बिल्ड क्वालिटी काफ़ी अच्छी है। और इसका जो प्लास्टिक है वो काफ़ी नॉर्मल क्वालिटी का है, ज़्यादा अच्छा नहीं है। तो सबसे पहले मैं ओपन करके दिखा देता हूँ, जो कि हम हर अनबॉक्सिंग वीडियो में करते हैं, क्योंकि इसके सारे पुर्जे हम खोल के देखेंगे कैसे क्या इसमें क्या क्या यूज किया गया है। क्या वाकई में ये साढ़े चार सौ रुपये का है, क्योंकि मैंने ये Amazon से परचेज़ किया था लगभग three four three nine rupees में।
तो ये देखिए, इसमें नॉर्मल एक 12 वोल्ट की मोटर है और कुछ वाल वगैरह हैं, कुछ इसमें गियर वगैरह लगे हुए हैं, बाकी इसमें एक्स्ट्रा कुछ भी नहीं है सिवाय प्लास्टिक के। तो अब मैं इसी कंडीशन के अंदर आपको इसका यूज़ करके दिखाऊंगा। तो मैं यहाँ पे 12 वोल्ट की सप्लाई का यूज़ करूँगा। तो वो सप्लाई आपको यहाँ पे पहले ओपन करके मैं दिखा देता हूँ कैसे इसके अंदर क्या-क्या आपको मिलता है। तो सबसे पहले मैं मोटर आपको ओपन करके दिखा देता हूँ कि आपको मोटर के अंदर ऐसा क्या मिलता है। तो क्योंकि मोटर के अंदर एक छोटा सा गियर लगा है, उसके ऊपर एक बड़ा गियर लगा हुआ है और उसी को वो पंप सो रोटेट करता है और वो ऊपर नीचे, जैसे हमारे जो कार के अंदर पिस्टन काम करते हैं तो सेम उसी प्रोसेस के साथ ये पूरा वर्क करता है। तो मैं दोबारा फिक्स कर देता हूँ। फिक्स करने के बाद अब मैं इसको 12 वोल्ट की 2 एम्पेयर की पावर सप्लाई के साथ इसको ऑपरेट करके मैं आपको दिखा देता हूँ। तो सबसे पहले मैं आपको नॉर्मली ऐसे ही डायरेक्ट मोटर के ऊपर दो, दोनों वायर कनेक्ट कर देता हूँ। उसके बाद मैं इसका पीएसआई चेक करवाता हूँ कि कितना ये जा सकता है मैक्सिमम। तो इसके ऊपर ब्लैक मार्क है तो वहाँ पे आपको ब्लैक वायर कनेक्ट कर देना है और दूसरा अपोजिट सिरे वाला या रेड वायर कनेक्ट कर देना है। तो ये देखिए, तो वायरिंग की जो है वो कंप्लीट हो चुकी है। अब मैं आपको इसे 220 वोल्ट से कनेक्ट करके दिखा देता हूँ और कैसे ये आवाज़ करेगा, कैसे करेगा जब भी इसे काम करना स्टार्ट करेगा। तो ये देखिए, अभी इसकी नॉर्मल आवाज़ है। जैसे मैं इसको आगे से दबा देता हूँ तो इसकी आवाज़ बिल्कुल डाउन हो जाती है और ये बहुत ही स्लो हो जाता है। ये देखिए, और जितना आप ज़्यादा फोर्स से इसको दबाओगे, यानी कि जितना एयर है इसके अंदर आप फिल करोगे, तो ये इतनी ही आवाज़ इसकी बहुत डाउन हो जाएगी और इसकी जो स्पीड है वो भी स्लो हो जाएगी। तो देखिए, अब मैं आपको बाइक के ऊपर, बाइक के अंदर हवा प्रेशर देखते हैं कितनी डलती है या नहीं डलती है, वो मैं चेक करवा देता हूँ। तो सबसे पहले बाइक, अपनी बाइक का जो टायर प्रेशर है वो आपको मैंने दिखा दिया है। अब मैं इसको कनेक्ट करता हूँ और 12 वोल्ट से मैंने 220 वोल्ट को भी कनेक्ट कर दिया है। अब यहाँ पे मैं ऑन करता हूँ इसको। ये देखिए, इसका बिल्कुल प्रेशर ज़ीरो है, टायर बिल्कुल खाली है। अब मैं इसको ऑन करता हूँ। ये देखिए, अभी ये स्टार्ट हो गया। लगभग मैं आपको बाइक के जो टायर है उसके अंदर लगभग 5 से 6 मिनट तक इसको रखूँगा। उसके बाद मैं आगे आपको दिखाऊंगा कि कैसे ये वर्क करता है, क्या ये सच में काम करता है या फिर ऐसे ही कि इतनी छोटी मोटर आपका इतना बड़ा काम कर सकती है या नहीं। तो मैंने यहाँ पे दूसरा पंप यहाँ पे ऑलरेडी रखा हुआ है अदर, क्योंकि अगर आप बाई चांस अगर ये काम नहीं करता है तो मैं हवा तो डाल सकता हूँ। ये देखिए, तो लगभग हमें 5 से 6 मिनट हो चुकी हैं। जो हमारी मोटर है वो काफ़ी गर्म हो चुकी है, जो पंप है, जो पिस्टन है वो भी गर्म हो चुका है अच्छा खासा, और प्रेशर बिल्कुल भी नहीं है टायर में, जैसा का जैसे पहले लगाया था वैसा का वैसा ही है।
तो अब मैं आपको यहाँ पे एक छोटा फुटबॉल है जो बच्चे खेलते हैं, वो वाला फुटबॉल है, उसके अंदर मैं हवा डाल के दिखाता हूँ आपको क्या इसमें भी हवा डलेगी या नहीं डलेगी। आगे बाइक की तरह अगर आपको बाइक के अंदर या कार के अंदर हवा डालनी है तो लगा के छोड़ दीजिए दोस्तों, आधे से एक घंटे तक आप आराम से चाय नाश्ता कीजिए, उसके बाद में आप चेक करेंगे तो आपको बिल्कुल हवा मिल जाएगी थोड़ी बहुत। तो देखिए मैं इसको ऑन करता हूँ, फुटबॉल के अंदर काफ़ी अच्छे से काम कर रहा है, बहुत ही अच्छे से आप हवा डाल सकते हैं इसके अंदर। तो सबसे अच्छी बात सब अभी जो है मेरे को जो लगी है, एक तो ये सस्ता है और इसको आप यूज़ कर सकते हैं साइकिल में हवा डालने के लिए, फुटबॉल, बास्केटबॉल, वॉलीबॉल इनके अंदर, या आपके घर में कोई भी बच्चों का किड्स वाला जो पूल होता है उसके अंदर हवा डाल सकते हैं। उसके अलावा आप कार में या बाइक में आप इसके अंदर हवा नहीं डाल पाओगे कि उसके लिए काफ़ी इनफ प्रेशर नहीं है, उसके लिए आपको काफ़ी वेट करना पड़ेगा। ये देखिए इसके अंदर भी मैं आपको हवा डाल के दिखाता हूँ, बहुत ही जल्दी वर्क कर, करने लग जाता है और बहुत ही जल्दी आपका बास्केटबॉल या वॉलीबॉल जो भी है उसके अंदर ये इजीली हवा फिल कर देगा। तो आप बाइक, अगर बाइक और फुटबॉल के लिए आप यूज़ करना चाहते हो घरों के लिए तो आप परचेज़ कर सकते हो, अदरवाइज़ कार या बाइक के लिए ये परचेज़ करने लायक प्रोडक्ट नहीं है क्योंकि इसमें इतना प्रेशर नहीं बन पाता। इसके ऊपर लिखा है 260 psi, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है इसके अंदर। तो आई होप पूरी डिटेल आपको समझ में आ गई होगी। तो मिलते हैं अगले कोई इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। ऑल द बेस्ट, बहुत बहुत धन्यवाद आपका वीडियो देखने के लिए।